हैलो दोस्तों आज का हमारा मिशन है कुछ कमाल के वीडियो क्लिप्स देखना तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं क्या आप भी किसी भूके साप को अपने हाथ से निवाला खिलाने की हिमाकत कर सकते हैं ये शक्ष ना जाने क्यों भाग कड़ा हुआ यहां कुत्ता तो बेचारा बस घराई महमान को बैठने के लिए सीट ओफर कर रहा था यूपी के फतहपुर में तेजी से चलते एक ओटो को जब पुलीस ने रुकवाया तो वो देखकर हैरान रहे गए कि इसमें ड्राइवर सहित 27 लोग सवार थे पूर पूर में यह ढोग सब्सक्राइव ने ड्राइव ने जोड़ा पर धुलीस ने जोड़ा हुआ हुआ शोड़ा हुआदे ने पूर्चिस ने आफ़गों जोड़ा पच्टीस ने जपीश अपनी कार को सावधानी से पार्क करना कोई इन शेक साहब से सीखे और शायद पीछे खड़ी गारी का ड्राइवर इसी मोके की फिराक में था शायद इस बोट का ड्राइवर पहले जीटिये गेम में बोट चलाया करता था लेकिन उसे नहीं पता था कि असलियत में कंट्रोल्स भई थोड़े अलग है इन मोहतर्मा के अनुसार नीचे गिरी हुई आईस क्रीम को उठा कर खाया जा सकता है बशर्ते कोई बेख ना रहा हो इस महला की सडक पर पड़ी स्कूटी को उठाने एक नोजवान आगे तो आया पर भला जिसे उपर वाला ही गिराना चाहता हो उसे कौन उठा सकता है सडक पर से गुजरते बाइकर को इस बात का बिलकुल भी पता नहीं चला की आज किसमत ने किस कदर उसका साथ दिया है सडक किनारे पार्क की हुई इस स्कूटी में जहरीला कोबरा साप घुसाया कर दू़ Šया 사용자를 किसा एक शींगा members भी एक हुई एक भी में लिएा चाहँ वहाँ की हुई आखी हुई मुई एज़ कर दो फिक電 हो लिन्सान हरकतों से भले ही ये लोंडा आपको अपराधी जैसा लग रहा हो पर भई स्मार्ट होना हमारे हिसाब से तो कोई अपराध नहीं है ये एक अकेला पहिया चार पहियों पर चलती कार से भी जादा स्पीड में दोड़ता दिखाई दिया अब ये किस ने सोचा था कि बच्चपन में जिस नकली घोड़े की हमने सवारी की थी असलियत में भी घोड़े ठीक वैसा ही बैलेंस बना सकते है होसला हो तो इन स्कोटलेंड एरपोर्ट के स्टाफ जैसा जो की बारा टन से भी जादा वजनी जहाज को अपने हातों से रोकने की कोशिश करते दिखे तेज बरसात के बाद राधिस्तान के टॉंक शहर में एक ट्रेक्टर पानी में बहता दिखाई दिया अपने जान को दाव पर लगा कर मध्य परदेश के घुशिया गाउं में हर दिन महिलाए एक सूखे कुए में पानी लाने के लिए उतरती है अज़ की कुए में पर लगा के दुदिया दिखे तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद